क्या इस बार की भारतिये क्रिकेट टीम क्रिकेट इतिहास की सबसे बहतरीन टीम है। मैं ऐसा क्यूं कह रहा हूँ चलिए जानते हैं। कल टेबल, टोपर्स, भारत और साउथ आफरिका का मैच था। ऐसा लग रहा था कि इस मैच में काटे की टकर होगी। लेकिन विजयरत पर सवार भारतिये टीम ने साउथ आफरिका को 243 रनों से रोन दिया। इतियास में पहली बार ऐसा हुआ कि जब भारत किसी वर्ड कप में लगातार आठ मैच जीती हो। और सोने पे सुहागा तब हुआ जब बर्थडे बोई विराट कोली ने अपने आइडियल सचिन तंदूल करके 49 शतकों के रिकोर्ड की बराबरी भी कर ली। और अब बात बिल्कुल तैह हो गई है कि लीग मैचों में भारत ही टेबल टॉपर रहेगा। इस वर्ड कप में अब तक किंग कोली ने 543 रन बनाए हैं, कप्तान रोहित शर्मा ने 442 रन, श्रेयश अयर ने 293 रन, केल राहूल ने 245 रन और गिल ने 219 रन बराए हैं। अहीं गिंद बाजो में मोहम्मद शामी ने 16 विकेट लिये हैं, बुमबुम भूमरा ने 15 विकेट, सरजडेजा ने 14 विकेट, कुलदीप ने 12 विकेट और मिया मैजिक सिराज ने 10 विकेट चटकाए हैं। गाईज लगता है इस बार तीसरा वर्ड कप आके रहेगा।